Good morning children, we all love to talk, but we can talk to someone standing next to us. हम सभी को बाते करना पसंदे, लेकिन हम बाते तो सिर्फ उसी से कर सकते, जो हमारे पास में खड़ा हो या हमारे पास में हो. है ना? तो आज हम means of communication की बात करेंगे. We can shout out a message to someone standing at a little distance from us. अगर कोई हम से थोड़ी दूरी पे खड़ा है, तो हम थोड़ा सा तेज बोलके भी उसको अपना message पहुचा सकते हैं. इसा होता है ना, तभी कभी कोई व्यक्ति हम से दूर रहता है, तो हम उसको थोड़ा सा तेज, थोड़ा सा लाउड आवाज लगा के अपनी बात उस तक रख सकते हैं. तो ये भी एक तरीका है किहां, कम्यूनिकेशन का, पहले के जमाने में क्या होता था, कि कम्यूनिकेशन के लिए, पीजन्स का यूज किया जाता था, पीजन्स जो होते थे, वो उनके फीदर में messages बान दिये जाते थे, कागच के पे लिखके, और वो महां से लेके चले जात जाते थे, इन ओल्डन डेस, पीजन्स जो होता था, उसको जाके पहुचा देते थे, पहले के जमाने में दूसरी चीज़े तो हुआ नहीं करती थी, और इतने वीकल्स भी नहीं रहते थे, कि एक जगह से दूसरी जगह हम जा सकें, तो ये message का जो काम था, वो पीजन्स किय करते थे, ओके, या फिर कोई messenger horse पे भेजा जाता था, कि जो एक जगह से दूसरी जगह message delivers कर सकें, अगर कोई emergency होती, तो फिर एक जगह से दूसरी जगह किसी messenger को भेजा जाता था, तो वो जाके messenger messenger जा वहाँ पहुच के अपना message, आपका message deliver करके आता था, How do we talk to someone who is another city or country, अगर कोई दूसरी city में या country में है, तो हम उससे कैसे बात करेंगे, उसका क्या तरीका है, सोचो जरा कैसे बात करेंगे, अगर कोई दूसरी city में है, तो पहले, जब कोई दूसरी city में होता था, या दूसरी country में होता था, तो जो लोग रहते थे, वो letters लिखते थे, देखिए आप इस picture में भी एक letter दिख रहा है, तो वो letter post करते थे, और letter के through, वो अपना message सामने वाले तक पहुचाते थे, we can buy island letter और aerograms, letter we send outside the country, वो लोग ये जो letters रहते थे, वो purchase करते, post office से और उसको लिखके post box में डाल देते थे, फिर postman uncle होते थे, वो ये सारे letters post office से ले लेते थे, आपने जो address उस पे लिखा होता था और stamp लगा के उस पे लखा होता था, तो वो वहाँ पे उसको भेज देते थे, उस पे pin code लिखना भी जरूरी होता था, अभी तो बिल्कुल letters का चलन खतम हो चुका है, तो आप लोगों ने कभी letters लिखते होए देखा भी नहीं होगा, या बहुत कम देखा होगा, दूसरा जो तरीका था, वो था telegram, अगर हमको कभी किसी को urgent message देना होता था, तो वो telegram के through दिया जाता था, telegrams can be sent from the post office, they are urgent messages, अचानक कोई ऐसी situation आ जाती थी, तब telegrams किये जाते थे, जो कि बहुत जल्दी पहुँच जाया करते थे, तो telegrams are urgent messages, which we can be sent from post office, जो कि हम post office के through send कर सकते थे, थार्ड होता था, fax, उसके बाद हम fax से भी अपना message send कर सकते थे, we can send fax messages on a sheet of paper, हम fax messages को एक sheet of paper पे send किया जा सकता था, it is through some telephone which have this facility, ये किसी telephone के द्वारा होता था, जिसमें की fax की facility available होती थी, telephone carries a message very fast, telephone से आजकल के जमाने में telephone आ गए, तो telephone carries a message very fast, we dial a number and get to speak to the person who picks up, अब mobile phone भी आ गए हैं, तो mobile phone से हमने डायल किया और हम easily उस बंदे से या उस व्यक्ति से contact कर सकते हैं, जिसको की हमने call किया है और उससे बात कर सकते हैं, उसको अपना message दे सकते हैं, mobile और cellular phone और telephone, which we carry anywhere with us, wherever we go, हम जो mobile हैं, उसको कहीं पर भी लेके जा सकते हैं, we can send emails and chat live with people due to internet facility over a computer, हम लोग internet के थुरू email से अपना message send कर सकते हैं, live chat भी कर सकते हैं, all over the world due to internet facility over a computer, this is very fast and not very costly, यह सबसे ज़्यादा fast होता है internet facility और नहीं यह बहुत ज़्यादा costly होता है, आजकल mobile पर भी video calling की सुविधा हो गई है, तो हम उसके थुरू भी बात कर सकते हैं, और जो internet है, वो सबसे fast way है, और ज़्यादा costly भी नहीं है, तो उससे भी हम contact कर सकते हैं, other means of communications are newspapers, newspaper के थुरू हमको बहुत सारी ख़बरे जानने को मिलती है, radio के थूप पता चलता है, हमको बहुत सारी चीज़े, television के थूप पता चलती है, तो ये सारे different modes of communication है, different means of communication है, तो जब भी आपसे जब different means of communication के नाम पूछे जाए, तो आप ये सारी चीज़े बताईएगा, जो जो चीज़े मैंने इसमें describe की है, वो सारी चीज़ों के नाम आप मुझे बताईएगा, या ममा को बताईएगा, पापा को बताईएगा, उनसे discuss कीजिएगा, वो बहुत happy होंगे, उनको बहुत अच्छा लगेगा, ओके?